Hello everyone, I am Priya, welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए लाई हूँ एकदम फुल प्रूफ समोसे बनाने की रेसिपी। इससे आपके समोसे एकदम खस्ता और बिना छाले वाले बनेंगे। ये रेसिपी फुल प्रूफ इसलिए है क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद सभी मेजरमेंट्स का सही अंदाज़ा हो जाएगा। सो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो सबसे पहले हम समोसे के लिए स्टफिंग तैयार करेंगे। उसके लिए दो बड़े चम्मच साबुत धनिया एंड एक बड़ा चम्मच सौंफ को ड्राई रोस्ट कर लें। आप Samosa बनाने के लिए कोई भी स्टफिंग बनाएं, उसमें ये दोनों इंग्रेडिएंट्स को ड्राई रोस्ट करके ज़रूर डालें। इनको तीन से चार मिनट लगेंगे ड्राई रोस्ट होने में लो मीडियम फ्लेम पे। ड्राई रोस्ट करने के बाद इनको इस तरीके से हमें दरदरा कूट लेना है। अब कढ़ाई में दो बड़े चम्मच तेल डालें, उसमें थोड़ा सा हींग। हींग की क्वांटिटी आप एडजस्ट करें आपके हींग की क्वालिटी के हिसाब से। फिर उसमें डालें जीरा, बारीक कटी हुई हरी मिर्च और बारीक कटा हुआ अदरक और ये कुटा हुआ धनिया और सौंफ। अब इन सबको एक मिनट के लिए भून लें मीडियम फ्लेम पे। अब इसमें डालें हल्दी, थोड़े से मटर एंड then ये काजू लिए हैं मैंने, ये अराउंड दस काजू हैं जिन्हें मैंने यहाँ तोड़ के डाला है। और अगर आपको हल्की सी मिठास पसंद है तो आप इसमें किशमिश भी डाल सकते हैं। अब इसमें दो मीडियम साइज बॉइल्ड Potatoes डालें। मैं इन्हें हाथ से ही तोड़ के डाल रही हूँ। अब इसमें डालें नमक, काली मिर्च पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला और आमचूर पाउडर और फिर इस सबको अच्छे से मिला लें। और अब एंड में थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया डालें एंड मिला दें। आपकी स्टफिंग रेडी है और इसको ठंडा होने के लिए रख दें। अब समोसों का डो बनाने के लिए ये मैंने maida ली है। ये maida मेजरिंग कप्स के हिसाब से डेढ़ कप से थोड़ी ज़्यादा maida है एंड ग्राम्स में मेजर किया था तो दो सौ ग्राम maida है। अब इसमें डालें अजवाइन, नमक और ये ड्राई इंग्रेडिएंट्स को मिक्स कर लें। फिर डालें इसमें मोयन। मोयन के लिए हमें घी या डालडा का यूज़ करना है। यहाँ जितना maida है उसका पच्चीस टू तीस परसेंट मोयन डालें। जैसे दो सौ ग्राम maida में मैंने यहाँ पचपन ग्राम घी लिया है। पचपन ग्राम घी मेजरिंग स्पून्स के हिसाब से तीन पॉइंट पाँच टेबल स्पून घी होता है। अब इसमें मोयन को इस तरह से हाथों के बीच में रब कर करके सारे आटे में मिला दें।
अब आप यहाँ ये देखिए, मैंने ये आटा हाथ में लिया है और एक बहुत हल्की मुट्ठी बांधी है। हल्के दबाने से ही ये इस तरीके से आटा बंध गया। अब हमें यहाँ स्टिफ डो लगाना है। उसके लिए थोड़ा थोड़ा पानी लेके स्टिफ डो लगा लें। यहाँ अगर डो सॉफ्ट लगाया तो समोसों पे बबल्स आ जाएंगे। अब इसे आटे को रख दे आधे घंटे के लिए। आधे घंटे बाद डो को हल्का सा नीट करें एंड इस तरह से डो को डिवाइड कर लें। मैं यहाँ दो सौ ग्राम maida में आठ समोसे बना रही हूँ। आठ से ज़्यादा बनाएंगे तो समोसे बहुत छोटे साइज के लगेंगे। बेलने से पहले प्लेटफॉर्म और बेलन दोनों को ऑयल से हल्का सा ग्रीस कर लें। अब हर लोई को इस तरीके से लंबा लंबा करके बेल लें। यहाँ आप देखेंगे कि बेलते हुए maida सुकड़ नहीं रही है। उसकी वजह यह है हमारा डो सही बना है, उसमें ऑयल का क्वांटिटी ठीक डला है। घी कम रहेगा तो maida सुकड़ेगी। यहाँ बेलते हुए ध्यान रखें कि रोटी से हल्का सा ही मोटा बेलना है। अब बेलने के बाद इस तरह से बीच में से काट ले। इसी तरीके से मैंने ये सारी Samosa पट्टी तैयार करके रख ली है। अब इसमें स्टफिंग भरने के लिए एज पे पानी लगाएं एंड ऐसे फोल्ड करके कोन बना लें। फिर इसमें थोड़ा सा स्टफिंग भरें, लाइक चालीस परसेंट स्पेस खाली होना चाहिए, और फिर उस स्टफिंग को हल्का सा नीचे दबा दें। वापस से थोड़ा पानी लगाएं एज पे और पीछे से इस तरीके से एक प्लेट डालें एंड उसे डो को आगे खींच के इस तरीके से सील कर दें। पानी लगाने से हमारा Samosa फटेगा नहीं एंड हो गया आपका ये Samosa रेडी फ्राई करने के लिए। अब अगर रखे रखे Samosa पट्टी हल्की सी सुकड़ जाती है तो भरने से पहले इसे हल्का सा बेल लें एंड then फिर स्टफिंग करें। अब इसी तरीके से सब समोसे भर लें। ये समोसे नेक्स्ट डे भी बना सकते हैं। आप इन्हें ऐसे ही फ्रिज में रख दें एंड अगले दिन जब आपको फ्राई करना हो तब निकाल के फ्राई कर लें। और अगर आप अभी बना रहे हैं तो इन्हें खुला छोड़ दें एक घंटे के लिए एंड then fry करें। फ्राई करने के लिए ऑयल का टेम्परेचर हल्का गर्म होना चाहिए। अब इसमें सब समोसे डाल दें। समोसे डालने के बाद वो एक मिनट के अंदर ऊपर फ्लोट करने लगेंगे ऑयल में एंड फिर समोसों को इस तरीके से चला चला कर सेके। अगर इन्हें ऐसे ही छोड़ दिया सेकने के लिए तो वो सेकेंगे तो सही, लेकिन कहीं से ज़्यादा ब्राउन हो जाएंगे, कहीं से हल्के ब्राउन रहेंगे। सो इवन कुकिंग के लिए एंड इवन कलरिंग के लिए इन्हें चला चला के सेकना पड़ेगा। एक बार के समोसों को सेकने में अराउंड टेन मिनट्स लगते हैं एंड जैसे ही समोसे सिकने वाले हैं थर्टी सेकेंड्स के लिए हाई फ्लेम पे सेक लें एंड फिर उनको निकाल लें। अब सिकने के बाद पाँच मिनट के लिए छोड़ दें एंड फिर उस पर हरी चटनी और मीठी चटनी डाल के खाएं।